रथ मेला घूमकर लौट रही नाबालिग के साथ सामूहिक दुष्कर्म करने वाले प्रेमी और उसके दोस्त गिरफ्तार। घटना के संबंध में मिली जानकारी के अनुसार द सेवेंथ ऑफ जुलाई को अपनी स्कूटी लेकर रथ मेला घूमने गई थी। रांची, रथ मेला घूमकर लौट रही इटकी निवासी एक नाबालिग लड़की के साथ सामूहिक दुष्कर्म करने के आरोप में लड़की के प्रेमी प्रेमी के दोस्त, बॉयफ्रेंड्स फ्रेंड और गांव के ही एक लड़के को हिरासत में लिया गया है। पांचों लड़कों से मामले में पूछताछ की जा रही है। मामले में नाबालिग की मां के बयान पर इटकी थाना में पीओसीएसओ एक्ट के तहत नामजद प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। घटना के संबंध में मिली जानकारी के अनुसार द सेवेंथ ऑफ जुलाई को अपनी स्कूटी लेकर रथ मेला घूमने गई थी, जिसके बाद मेला से घूमकर आने के बाद वह अहले सुबह चार बजे अस्त व्यस्त स्थिति में घर पहुंची। उस समय उसके पास स्कूटी भी नहीं थी। शुरू में घर वालों ने लड़की को देखकर सोचा कि उसकी तबीयत खराब है। इसके बाद घर वालों ने स्थानीय स्तर पर उसका इलाज कराया। जब इसके बाद भी उसकी हालत नहीं सुधरी तो उसे बेड़ो स्वास्थ्य केंद्र में इलाज कराने ले गए, जहां से उसे रिम्स रेफर कर दिया गया। दी एलेवेंथ ऑफ जुलाई को उसे रिम्स में भर्ती कराया गया।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें। इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।